कुल्लू के एतिहासिक ढालपूर मैदान में तीन दिवसिय 27 वी राज्यस्तरिये हैंडबॉल प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है हिमाचल प्रदेश हैंडबॉल एसोसियेशन द्वारा आयोजित की जा रही इस प्रतियोगिता में प्रदेश भर से लगभग 300 प्रतिभागी हिस्सा ले रहे है कुलू के एतिहासिक धालपूर मैदान में आयोजित राज्यस्तरिये हैंडबॉल प्रतियोगिता का शुभारम घाटी की समाज सेवी सुभाश चंद्र शर्मा ने किया इस प्रतियोगिता का पहला मुकाबला कांग्रा और स्टेट स्पोर्ट्स हॉस्टल बिलासपूर की पुरुष टीम के बीच वा जिसमें कांग्रा ने स्टेट स्पोर्ट्स हॉस्टल बिलासपूर को पराजित किया इस मौके पर मुख्य अतिथी समाज सेवी सुभाश चंद्र शर्मा ने खिलाडियों को अपनी शुभ कामनाएं दी हैंडबॉल एसोसियेशन के प्रदेशा अध्यक्ष भरत साहनी ने बताया कि इस राजिस्तरिये हैंडबॉल चेंपियनशिप में प्रदेश भर से खिलाडी हिस्सा ले रहे हैं उन्होंने कहा कि प्रदेश हैंडबॉल एसोसियेशन की तरफ से जूनियर वा सीनियर खिलाडियों के लिए हर साल राज्यस्तर की प्रतियोगिता आयोजेत की जाते हैं ताकि प्रदेश के उभरते खिलाडियों को अपनी प्रतिभा दिखाने का मौका मिल सके उन्होंने कहा कि प्रदेश की हैंडबॉल टीम के खिलाडी अंतराश्ट्रिय स्तर की प्रतियोगिताओं में देश का प्रतिन धित्व कर रहे हैं बढ़ाने के लिए हमारी पूरी हिमाचल प्रदेश की टीम और पूरा हिंदुस्तान के अंदर हैंडबॉल का वर्षम लैरा रहा है उस रिस्टी से हम ये स्टेट्स की टीम जो हैं स्टेट टूनोमेंट जो हम करा रहे हैं इसमें सारे डिस्टिक्स की हमारे जो टीम्स हैं तो पूरे के पूरे डिस्टिक्स और प्लस स्टेट्स होस्टल की टीम्स यहां पर पाटिस्पेट कर रही है और यहां पर वाताबरन अ सिटी चैनल के लिए कुलू से दिलीब ठाकुर की रिपोर्ट